नमस्कार दोस्तों आर्वी न्यूज लाइब में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सेक्टर 93 नोईडा से संबादाता लोकुस यादो की ग्राउन रिपोर्ड लाइब कवरेश बने रे चैनल के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं आरवी लाइब न्यूज और में हूँ आपके साथ प्रीति वर्मा आए शुरूरात करते हैं आज की खास कपरों के शाथ अगर आपने हमारे चैनल को ससक्राइब नहीं किया है तो पहले आप हमारे चैनल को ससक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें नमस्कार मैं लोकुस यादो सेक्टर 93 से एक खास रिपोर्ट आज आपको बता दें कि ये नोयडा का वही टूइबन टावर है जिसको 28 तारीख को गिराया जाना था आज वो तारीख आ चुकी है बस समय का ही इंतजार है जैसे ही प्रसाशन दोरा तै किया गया समय पूरा होता है इस टूइबन टावर को जमीन ध्वस्त कर दिया जाएगा और इसमें प्रसाशन की कड़ी निगरानी में देख रेख में इसको गिराया जाएगा आप देख सकते हैं कि ये नोयडा पुलिस के आला अधिकारी मौके पर मौझूद हैं और चारो तरब बैरिकेटिंग की गई है जिससे कोई अन्होनी न हो सके इसका पूरा धान प्रसाशन द्वारा किया गया है साथ ही जो इसके बराबर में टावर हैं उनको भी खाली करा दिया गया है हम आपको दिखाना चाहते हैं ये इसक्लूजिप तस्वीरे सेक्टर 93 से तुविबन टावर जो आज नोयडा में इसको ड़ाई बजे का समय बताया जा रहा है इसको ड़ाई बजे ही जमी ध्वस्त कर दिया जाएगा यहां साशन की पूरी मुस्तेदी है प्रसाशन कोई भी चूप नहीं करना चाहता है आपको दिखाना चाहते हैं कुछ तस्वीरे और भी दिखाना चाहेंगे आपको हम यहां काफी लोग भी मौजूद हैं हमारे मेडिया साथी भी मौजूद है यह वही सेक्टर 93 है यहां पे सेक्टर 93 पे 2-1 टावर मौजूद है और आज इसको जमी धुस्त किया जाना है यह 2-1 टावर इसमें पूरी तैयारी हो चुकी है बस समय का इंतजार है मैं लवकुष यादव सेक्टर 93 से एक खास रिपोर्ट बारी हो आजिवारी है यह लवकुष बारी है मैं लवकुष यादवी जमीबारी है झाल झाल